देखिए, इस वीडियो में मैं आपको महात्मा विदुर का वो एक श्लोक बताऊंगा जिसमें उन्होंने ये बताया है कि एक इंसान को इन छह तरह के लोगों को जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपनी जिंदगी से निकालकर फेंक देना चाहिए। और ये जो छह तरह के लोग बताए गए हैं, इनमें से सबसे पहला बताया गया है वो पढ़ाने वाला जो पढ़ा नहीं सकता। दूसरा बताया गया है वो सीखने वाला जो सीख नहीं सकता। तीसरा बताया गया है वो राजा जो रक्षा नहीं कर सकता। चौथी बताई गई है वो पत्नी जो मीठा नहीं बोल सकती। पांचवा बताया गया है वो जो वहां रहता है जहां नहीं रहना चाहिए। और छठा बताया गया है वो जो वहां नहीं रहता जहां पर उसको रहना चाहिए। अब जरा सा इस श्लोक को समझ भी लीजिए। देखिए, सबसे पहला बताया गया है वो सिखाने वाला जो सिखा नहीं सकता। अब देखिए, किसी भी इंसान को अपना गुरु बनाने से पहले आपको उसमें ये तीन क्वालिटी जरूर देखना चाहिए। सबसे पहली चीज, सामने वाले में सब्जेक्ट नॉलेज वाकई में है या नहीं है। दूसरी चीज, उसे सिखाना आता है या नहीं आता है। और तीसरी और सबसे जरूरी चीज, जिस इंसान को भी हम अपना गुरु बनाना चाहते हैं वो वाकई में हमारा भला चाहता है या नहीं चाहता है। इस चीज को जरा सा एग्जाम्पल से समझकर देख लीजिए। देखिए, द्रोणाचार्य जो थे वो बहुत ही अच्छे टीचर थे। उनकी सब्जेक्ट नॉलेज बहुत अच्छी थी, उन्हें सिखाना भी बहुत अच्छी तरह से आता था और अपने स्टूडेंट्स के लिए वो बहुत ही अच्छी भावना भी रखते थे। पर एकलव्य जैसे शिष्य को ऐसे टीचर को छोड़ देना चाहिए। दूसरी तरह के लोग वो बताए गए हैं जो लगातार अपनी नॉलेज नहीं बढ़ाते या कि फिर वो जो लगातार अपनी नॉलेज बढ़ाते रहना नहीं चाहते। इस चीज को भी समझिए कि ज्यादातर लोग अपनी जिंदगी में तरक्की इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि जैसे ही उनको थोड़ा बहुत मिलना शुरू होता है वैसे ही वो पैसे कमाने में लग जाते हैं और आगे का सीखना बंद कर देते हैं। अब देखिए, नॉलेज के साथ सबसे बड़ी परेशानी ये होती है कि नॉलेज को अगर लगातार बढ़ाया नहीं जाए तो नॉलेज कम नहीं होती, कम रह जाती है। और इस तरह के लोगों से खास तौर पर इसलिए बचना चाहिए क्योंकि अगर इस तरह के लोगों से बचा नहीं जाए तो इस तरह के लोग घसीट कर आपको अपने लेवल तक लेकर आ जाते हैं। ये हो गई एक चीज। दूसरी चीज आप ये समझिए कि एक इंसान को हर हाल में एजुकेटेड होना चाहिए। अब जरा सा एजुकेटेड होने का मतलब भी समझ लीजिए। देखिए, एजुकेटेड असल में उस इंसान को कहते हैं जिसे अपने काम का इंटेलेक्चुअल, मॉरल और सोशल एस्पेक्ट समझ में आता है। यानी वो इंसान जो एजुकेटेड है उसे ना केवल ये मालूम होता है कि काम को कैसे करना है, उसे ये भी मालूम होता है कि काम को कब करना है, और ना केवल इतना, उसे ये भी मालूम होता है कि काम को करना है या नहीं करना है। इस चीज को भी समझिए कि एजुकेटेड होने के लिए पढ़ाई लिखाई बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। इस चीज को जरा सा एग्जाम्पल से समझकर देख लीजिए। मान लेते हैं कोई किसान है और भले ही चाहे वो पढ़ा लिखा नहीं है, पर अगर वो आसमान देखकर ये अंदाजा लगा लेता है कि इस बार कौन सी फसल बोनी है, कब बोनी है, बीज कहां से आएगा, पानी कहां से लाएगा और पैदावार कहां पर खपाएगा, तो वो एक एजुकेटेड किसान है। वहीं दूसरी तरफ अगर कोई ऐसा इंसान है जिसने पढ़ाई लिखाई तो बहुत कर रखी है पर जिसे प्रैक्टिकल नॉलेज कुछ भी नहीं है, तो वो एक अनएजुकेटेड इंसान है। तीसरी तरह के लोगों के बारे में समझने के लिए आप इसके सेंस को समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, हमें उस तरह के लोगों से हमेशा बचकर रहना चाहिए जो किसी भी तरीके से हमारी कोई भी मदद नहीं कर सकते। अब जरा सा इस चीज को समझ भी लीजिए। देखिए, वो इंसान जो किसी भी तरह से हमारी कोई भी मदद नहीं कर सकता, वो इंसान असल में हमसे इसलिए जुड़ा हुआ है ताकि जरूरत पड़ने पर वो हमसे मदद मांग सके और हम उसकी मदद कर सकें। और देखिए, इस तरह का इंसान कोई एसेट नहीं होता, इस तरह का इंसान एक लायबिलिटी होता है। और अपनी जिंदगी में लगातार आगे बढ़ते रहने के लिए आपको बेकार की लायबिलिटी से बचना चाहिए। और इसीलिए अगर आप किसी का साथ दे सकते हैं तो आप उसका साथ दे दीजिए, पर उसका सहारा बनने की गलती मत करिए। अब चलिए एक चीज और समझ लीजिए। देखिए, जब तक आप छोटे होते हैं तब तक आप अपने माँ-बाप के लिए एक लायबिलिटी होते हैं, और इसीलिए जब आप बड़े हो जाएं तब आपको हर तरह से ये कोशिश करना चाहिए कि आप अपने माँ-बाप के लिए एक एसेट बन सकें। अब देखिए, क्योंकि राजा शब्द का इस्तेमाल हुआ है, इसी से इसी लाइन का एक सेंस और समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, आप अपनी जिंदगी में चाहे कहीं पर भी नौकरी करने जाएं, आप केवल पैसा देखकर नौकरी मत कीजिए। आप किसी भी नौकरी को चुनने से पहले ये जरूर देखिए कि वो नौकरी आपको करियर दे सकती है या नहीं दे सकती। इस चीज को भी समझिए कि देखिए, मैंने जॉब सिक्योरिटी नहीं कहा है, और ऐसा इसलिए क्योंकि जॉब सिक्योरिटी असल में उस इंसान को चाहिए होती है जिसे अपनी मेहनत पर और अपनी काबिलियत पर भरोसा नहीं होता, और इसीलिए काम हमेशा वही करना चाहिए और उसी जगह पर करना चाहिए जहां पर आपको एक करियर मिल सकता हो। चौथी तरह के लोग, और यहां पर भी आप इसके सेंस को समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, हमें हमेशा उस तरह के लोगों से बचने की कोशिश करना चाहिए जो हमेशा कड़वा बोलते हैं। कड़वा बोलना यानी इस तरह से बोलना या इस तरह से बात करना कि सामने वाले को बुरा लगे। और जब भी आप इस तरह के लोगों से मिलें तो आपको ये कभी भी नहीं देखना चाहिए कि वो इंसान आपसे कड़वा बोलता है या दूसरे से कड़वा बोलता है। आपको उसे सीधे सीधे छोड़ देना चाहिए। अब जरा सी इसकी वजह भी समझ लीजिए। देखिए, वो इंसान जो कड़वा बोलता है वो किसी ना किसी दिन अपनी कड़वी जुबान की वजह से मुसीबत में पड़ेगा और जरूर पड़ेगा, और अपने साथ साथ वो आपको भी मुसीबत में पड़वाएगा और यकीन मानिए जरूर पड़वाएगा। इस चीज को भी समझिए कि कड़वा बोलने में या सरकास्टिक होने में मजा तो बहुत आता है, पर समय के साथ साथ दिल और दिमाग दोनों का सुकून खत्म होता चला जाता है। दूसरी चीज देखिए ये भी होती है कि जिससे भी आप कड़वा बोल रहे हैं, ऐसा हो नहीं सकता कि सामने वाला आपसे इस बात का बदला नहीं ले या बदला लेने की इच्छा नहीं रखे। और देखिए, ये इतनी जरूरी बात है कि इसे आचार्य chanakya ने भी कहा है कि अगर आप किसी का बुरा करना चाहते हो तो आप भले ही उसका बुरा कर दो, पर हमेशा मीठा बोलो। पांचवी और छठी तरह के लोगों के बारे में बताने के लिए मेटाफर का इस्तेमाल किया गया है, और यह मेटाफर है वो इंसान जो वहां रहता है जहां नहीं रहना चाहिए और वहां नहीं रहता जहां पर उसे रहना चाहिए। इन दोनों तरह के लोगों को छोड़ देना चाहिए। इस चीज को जरा सा एग्जाम्पल से समझकर देख लीजिए।
देखिए, एक स्टूडेंट को केवल और केवल ऐसी जगह पर ही जाने की इच्छा रखना चाहिए और ऐसी जगह पर ही जाना चाहिए जहां पर उसके समय का और उसके माँ-बाप के पैसों का सही इस्तेमाल हो सके, और जहां पर ऐसा नहीं हो सके वहां पर ना तो जाने की इच्छा रखना चाहिए और ना ही वहां पर जाना चाहिए। और देखिए, ये कितनी कमाल की बात है, अगर किसी भी जगह पर जाने से पहले या किसी भी काम को करने से पहले अगर आप अपने आप से ये सवाल पूछ लेंगे कि क्या ये मेरे समय का और मेरे माँ-बाप के पैसों का सही इस्तेमाल है, तो अपने आप ही आपके समय का और आपके माँ-बाप के पैसों का सही इस्तेमाल होने लग जाएगा।
और महात्मा विदुर के हिसाब से इन छह तरह के लोगों को छोड़ देना चाहिए, और इसलिए छोड़ देना चाहिए क्योंकि ये छह तरह के लोग अपना नुकसान तो करते ही करते हैं, साथ ही साथ उनका नुकसान भी कर देते हैं जो इनके साथ में होते हैं।
आखिरी चीज, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो आपके दोस्तों को भी देखना चाहिए तो इस वीडियो को Facebook पर और व्हाट्सएप पर जरूर शेयर करिए, और अगर आपको ऐसा नहीं लगता तो इस वीडियो को डिसलाइक कर दीजिए।
इसके साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं। आपने मुझे इतना समय दिया, थैंक यू वेरी मच.